बनाने के लिए रिक्वायर्ड होती है। It is just an hypothesis, theory है, ऐसी कोई बात नहीं है, इसका कोई प्रमाण नहीं है, ठीक है। केमिस्ट्री सारी थ्योरी है, कोई प्रमाण नहीं है, किसी को नहीं पता मॉलिक्यूल असली में कैसे बिहेव करते हैं, ठीक है। तो पहले अलग थे, ABC था, कुछ एनर्जी मिली, ट्रांजिशनल कॉम्प्लेक्स बना। जिस एनर्जी में ट्रांजिशनल कॉम्प्लेक्स बनेगा उसे हम थ्रेशोल्ड बोलेंगे और उसके बाद वो अलग होके फेवरेबल प्रोडक्ट बनाएंगे। तो देखो पहले कितनी मेहनत करनी पड़ रही है ऊपर से नीचे, अब देखो अब ये छोटे में ही हो जाएगा, शॉर्टकट में हो जाएगा। हाँ, पर उससे ज़्यादा बढ़िया एफिशिएंसी से होगा कैटेलिस्ट है, ठीक है। कैटेलिस्ट ऐसा नहीं है कि पहले अगर 90% प्रोडक्ट बन रहा था तो अब 100 बनवाएगा, नहीं, वो बस स्पीड बढ़ा सकता है, घटा सकता है। वो किसी प्रोडक्ट को मॉडिफाई नहीं करता, ना अपीयरेंस में और ना उसके केमिकल कंपोजिशन में, ठीक है। कैटेलिस्ट का वो काम नहीं है, कैटेलिस्ट बस बढ़ाता घटाता है ये, ठीक है। ये कैटेलिस्ट को आप एक और तरीके से समझ सकते हैं। मान लो यही है, ए बी और सी है, पहले ये ऐसे रिएक्ट कर रहे थे और ए सी और बी बना रहे थे। अब कैटेलिस्ट होते हैं बहुत लार्ज सरफेस एरिया का, डी ब्लॉक के होते हैं ये, देखा नहीं तुमने कैटेलिस्ट क्या होता है, वेनेडियम पेंटॉक्साइड, ये डी ब्लॉक का है वेनेडियम। और क्या देखे तो तुमने, फेरस देखा था, ये भी डी ब्लॉक का है, और बहुत से देखे हैं तुमने ऐसे। तो मान लो आज कैटेलिस्ट CAT use कर रहे हैं, कैट, तो वो इसे क्या करेगा, इसको चारों तरफ से घेर लेगा। घेर के यहाँ पे ये क्या देगा, ऑप्टिमम टेम्परेचर और प्रेशर और पीएच भी दे सकता है। कैटेलिस्ट का काम क्या है, एक फेवरेबल इन्वायरमेंट बनाना चारों तरफ। तो क्या करता है, ये कैद कर लेता है रिएक्टेंट को और अंदर ही अंदर फेवरेबल टेम्परेचर और प्रोडक्ट बनाता है। वैसी बात जैसे आप कहीं बर्फ़ में जा रखे हो और एस्किमो लोग होते हैं जो, तो वो इग्लू बनाते हैं, तो वैसी चीज़ है, ठीक है। तो जो कैटेलिस्ट है, बड़ा सा उसका सरफेस एरिया है, वो इन दोनों को कैद करेगा। ऑप्टिमम टेम्परेचर, प्रेशर और पीएच है, तो ये रिएक्ट करेंगे अंदर ही अंदर और फेवरेबल प्रोडक्ट जब बनेगा तो ये खुल जाएगा, ऐसा है। इसमें कैटेलिस्ट को क्या नुकसान होता है, तो कैटेलिस्ट को ये नुकसान होता है कि उसकी फिजिकल अपीयरेंस चेंज हो जाती है। अगर आप सॉलिड इनपुट दोगे तो आपको लिक्विड या गैस भी आउटपुट मिल सकता है, अगर आप सॉलिड फॉर्म में दोगे तो आपको डिवाइडेड फॉर्म में भी मिल सकता है। पर कैटलिस्ट भाई वही रहेगा, आयरन था तो आयरन ही रहेगा, ना इलेक्ट्रॉन कम होंगे ना प्रोटॉन बढ़ेंगे। और वेनेडियम पेंटॉक्साइड है तो वेनेडियम पेंटॉक्साइड ही रहेगा। तो केमिकल कोई चेंज नहीं आता कैटलिस्ट में, हाँ फिजिकल अपीयरेंस चेंज हो जाती है, ये याद रखना, ठीक है। तो कैटलिस्ट आपको समझ में आएगा, अल्टरनेट पाथ प्रोवाइड करता है। अब कैटलिस्ट के बाद कौन है, तो कैटलिस्ट के बाद आपकी कुछ वो हो जाती है, कौन सा पॉइंट होगा ये, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सिक्स्थ पॉइंट है। तो सिक्स्थ पॉइंट है रेडिएशन। जैसे सन है, रेडिएशन। जैसे ये रिएक्शन है H2 plus Cl2, free radical होती है, सनलाइट के प्रेजेंस में होती है, फोटॉन्स एनर्जी h nu, यही होता है रिप्रेजेंटेशन सनलाइट का, और ये बन जाता है HCl 2 times. तो ये रिएक्शन जो है रेडिएशन से गवर्न है, इनसे बहुत फ़र्क पड़ता है। इनका हम आगे जाके देखेंगे एक चीज़ नहीं निकाल पाते जिसको हम order बोलते हैं, वो नहीं निकलता। बड़ी कॉम्प्लेक्स टाइप की रिएक्शन है ये, ठीक है। ये जनरली ऐसी रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, फोटोकेमिकल रिएक्शन बोलते हैं, फोटोकेमिकल रिएक्शन। तो आपको याद रखना है फोटोकेमिकल रिएक्शन में रेडिएशन असर डालती है भाई, और इससे रेट में भी फ़र्क पड़ जाता है। कैसे पड़ता है, तो वो रिएक्शन टू रिएक्शन डिपेंडेंट होता है। क्लियर, बहुत बढ़िया, फोटोकेमिकल रिएक्शन, ठीक है, शाबाश। अब क्या पढ़ेंगे, कोई नई चीज़ पढ़ेंगे। देखो पिछली बार आपने एक चीज़ पढ़ी थी, क्या थी वो चीज़? वो चीज़ थी laws of mass action. Laws of mass action कहाँ पढ़ा था? केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ा था, लॉज ऑफ मास एक्शन पढ़ा था ना। अरे लॉज ऑफ मास एक्शन क्या था, क्या था ये लॉज ऑफ मास एक्शन क्या था, क्या था भाई, याद है तुम लोगों को? लॉज ऑफ मास एक्शन ने ये कहा था कि अगर कोई रिएक्शन ऐसी हो रही है, ए से ए, बी से बी गिव्स अस सी से सी और डी से डी, ये आपके रिएक्टेंट है, capital A capital B reactant, capital C और capital D product, small a small b small c small d है स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। तो आपसे ये बोला था लॉ ऑफ मास एक्शन ने कि यहाँ पे जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा, rate of reaction capital R, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, प्रोडक्ट ऑफ क्या, रिएक्टेंट कंसंट्रेशन। अच्छा तुम दो दो बार तुम देखोगे ये प्रोडक्ट कौन सा वाला है, चलो मतलब प्रोडक्ट ये वाला नहीं है, रिएक्टेंट प्रोडक्ट वाला नहीं है। मैं ये बता देता हूँ कि रेट ऑफ रिएक्शन are जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, ए की कंसंट्रेशन और बी की कंसंट्रेशन, बीच में मल्टीप्लाई है, पावर कितनी है ए, इसकी पावर कितनी है बी, पावर ऊपर लगती है। ये क्या है, ये दोनों हैं concentration of reactant, concentration of रिएक्टेंट, रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन है ये, ठीक है। रिएक्टेंट की क्या है ये, कंसंट्रेशन है, क्लियर। तो लॉज ऑफ मास एक्शन ने तो इतना ही कहा था। प्रोडक्ट क्यों नहीं लेते, आदत है, कन्वेंशन है, रिएक्टेंट ही लेते हैं, ठीक है। और R is equal to हम K लिख देते थे, फिर डायरेक्ट हटा K आएगा, A की पावर कितना A, और B की पावर कितना B, ऐसा लिख लेते थे। आज भी हमें ये यूज़ करना है, बट इसमें कुछ खामियां थी। ये एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट था, थ्योरेटिकल कंसेप्ट, क्वालिटेटिव था ये, क्वांटिटी कुछ नहीं डिफाइन कर सकते थे आप इससे, ये एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट था। अब इसमें एक दिक्कत थी, इसको किसने ठीक करा, तो अब हम एक चीज़ पढ़ेंगे, रेट लॉ। रेट लॉ ने इसे ठीक करा था, यही सारी चीज़ें। देखो लॉ ऑफ मास एक्शन जो था उसमें कुछ खामियां थी, उसे ठीक किसने करा, रेट लॉ ने करा, ठीक है। और देखो लॉ ऑफ मास एक्शन की एक बात क्या थी, क्योंकि जब साइंटिस्ट ने या केमिस्ट लोगों ने रेट निकालना चाहा तो वो कभी भी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का निकाल नहीं पाए। कॉम्प्लेक्स रिएक्शन मतलब जो एलिमेंटरी ना हो। एलिमेंटरी क्या होती है, जो एक स्टेप में हो जाए। जैसा आप देखते हो H2 plus Cl2 gives us 2HCl। और कॉम्प्लेक्स रिएक्शन क्या होगी, जो 5-6 स्टेप में हो रही, तो आप उनका रेट नहीं निकाल पाते थे। और लॉ ऑफ मास एक्शन ने देखो क्या बोल दिया था कि ये क्या करता था, ये रेट निकाल सकता था किसका, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का। पर बोला था इसने कि मेरे मेथड से, लॉ ऑफ मास एक्शन से कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का भी रेट निकल जाएगा। कॉम्प्लेक्स रिएक्शन क्या होती है, जब 4-5 स्टेप्स में होंगी। पर जब हमने फिजिकली या प्रैक्टिकली से करके देखा तो 4-5 स्टेप का रेट निकल नहीं सकता था। इस वजह से ये थ्योरेटिकल कंसेप्ट था। थ्योरी में तो अच्छा लग रहा है ये क्या कि हम 4-5 स्टेप मतलब कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का रेट निकाल लेंगे, पर जब निकालने गए लॉ ऑफ मास एक्शन से तो सही नहीं आया, ठीक है। तो उसकी जगह कौन आया, रेट लॉ आया। और रेट लॉ एक असली में प्रैक्टिकल कंसेप्ट था, प्रैक्टिकल या क्वांटिटेटिव कंसेप्ट था।
क्वांटिटेटिव कंसेप्ट था ये। एक इसने सही बात क्या खेल दी कि रेट लॉ था ओनली फॉर एलिमेंट्री रिएक्शन, सिर्फ जो एलिमेंट्री रिएक्शन होगी उन्हीं के लिए था ये, ठीक है। और ये सारी चीज़ें थी। तो देखो रेट लॉ था क्या, रेट लॉ में क्या लिया, के क्या होता है, के हमारा होता है RATE CONSTANT। आगे जाके आप इसे डीके कांस्टेंट भी कहोगे फिजिक्स में, या तो इसे क्या बोल सकते हैं, डीके कांस्टेंट, या तो RATE CONSTANT बोल लो, और या तो क्या बोल लो, डीके कांस्टेंट बोल लो, दोनों ही चलेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो था क्या ये, आप देखो इसमें rate of a reaction is K, K is rate constant, और साथ में आपने यहाँ क्या लिया है, प्रोडक्ट किस चीज़ का है, मल्टीप्लिकेशन किस चीज़ का है, रिएक्टेंट की स्पीशीज़ का है या रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन का है प्रोडक्ट, ठीक है। और पावर ऊपर चल जाती है, ये रेट लॉ होता है। जबकि रेट में क्या होता है, अब आपको दोनों चीज़ें देखनी है। देखो ये पूरा देख लिया, अब देखो रेट लॉ की बात नहीं करेंगे, पहले लिखेंगे रेट ऑफ अ रिएक्शन और फिर ये चीज़ मैं आपको बताऊंगा। देखो देखो पहले तो सिर्फ इसका रेट लिख लो, रेट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखोगे, सिंपल सी बात है, delta A by delta T, ठीक है। साथ में क्या लिखोगे, delta B by delta T, साथ में क्या लिखोगे, साथ में लिखोगे डेल्टा सी डेल्टा टी, और साथ में क्या लिखोगे, डेल्टा डी और डेल्टा टी। अब क्योंकि ये दोनों रिएक्टेंट थे तो पहले तो स्टोइकियोमेट्री लगा दो, 1 upon A, 1 upon B, 1 upon C और 1 अपॉन डी। अब जो रिएक्टेंट है वो डिसअपियर होंगे तो उनमें लगा दिया माइनस, इनमें लगा दिया प्लस। तो ये था according to rate of reaction. पर हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं रेट लॉ की। तो according to the rate law क्या होगा ये, तो यहाँ पे रेट लॉ क्या होगा, तो रेट लॉ में देखो रेट ऑफ रिएक्शन में तो दोनों चीज़ें हैं, रिएक्टेंट भी है और प्रोडक्ट भी है, पर रेट लॉ में सिर्फ क्या है? देखिए तो रेट लॉ में क्या है, रेट लॉ में आप आर लिखोगे रेट ऑफ रिएक्शन को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लिखोगे, कंसंट्रेशन सिर्फ रिएक्टेंट की लेनी है, तो ए लिया बी लिया। अब देखो जो इनकी स्टोइकियोमेट्री होती थी यहाँ अपॉन में आ जाती थी और माइनस भी आता था, अपॉन में आ जाती थी और माइनस आता था, पर यहाँ पावर बनेगी, यहाँ पावर बनेगी। आई बात समझ में? यहाँ क्या बनेगी ये चीज़, पावर बनेगी, ठीक है। यहाँ पे तो अपॉन में आके माइनस प्लस दोनों लग रहा था, यहाँ पावर बनेगी और हमेशा पॉजिटिव होगी, हमेशा तो नहीं, नेगेटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है, पर पावर बनेगी ये। और यहाँ से डायरेक्ट हटता था फिर के आ जाता था, तो R is equal to K, A की पावर ए और बी की पावर बी, ये चीज़ें रहती थी। ये चीज़ आपकी रेट लॉ है और ऊपर आपका रेट ऑफ रिएक्शन है। चाहे आप दोनों को साथ में लिख लो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे लिख सकते हो ना। हाँ सर साथ में लिखा दो तो ठीक है, इजी बनाते हैं सर। इजी क्या, नोट लिख लो एक। नोट क्या है, A plus B gives us C, ऐसा मान लो। अब यहाँ पे रेट होगा क्या, अगर इनके टर्म्स में बोलें तो delta A upon delta T, delta B upon delta T और डेल्टा सी अपॉन कितना, डेल्टा टी। जो रिएक्टेंट है उनमें माइनस लगा लो। और ये तो रेट के टर्म्स में हुआ, रेट लॉ के टर्म्स में क्या होगा, आप इसको लिखोगे के, रिएक्टेंट कौन है, ए और बी, ए और बी लिखा। अभी तो आपको इनकी कोई पावर नहीं दिख रही, होती तो यहाँ ऊपर लगा देते, ऊपर क्या आती पावर 1 और यहाँ पे पावर 2 आती। तो ये रेट लॉ के टर्म्स में और ये उसके टर्म्स में। क्लियर है इतना? शाबाश, पक्का, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम ये देखेंगे यहाँ पे कि रेट लॉ के हिसाब से order ऑफ रिएक्शन क्या होता है। देखो order of reaction देखते हैं। Order of a reaction, order किसी रिएक्शन का क्या होता है ये देखते हैं। अच्छा, order क्या होता है? order का लेना देना रेट से नहीं होता, रेट लॉ से होता है। ठीक है, रेट तो आप किससे देखते हो? जो रेट जनरली निकलता है वो केमिकल रिएक्शन से निकलता है। रेट से एक और चीज़ निकलती है मॉलिक्यूलरिटी, जो आगे पढ़ेंगे। पर order किससे निकलता है? order निकलता है रेट लॉ से। तो हम पे एक रिएक्शन है, आप यहाँ देखो रिएक्शन क्या है, ए की पावर ए, बी की पावर बी हमें दे रहा है सी की पावर सी और डी डी, पावर तो नहीं, A A B B C C और डी डी। अब अगर हम यहाँ रेट लॉ यूज़ करें, यूजिंग रेट लॉ, अगर हम यहाँ पे रेट लॉ यूज़ करें तो रेट लॉ क्या होता है? Rate is equal to K, A की कंसंट्रेशन, सिर्फ यहाँ रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन लेते हैं भाई, रिएक्टेंट ए और बी हैं और इनकी पावर ए और बी। बच्चों ये आपने रेट लॉ लिखा, यहीं पे order है, यहीं कहीं order है। देखो order है क्या, order ये है ए प्लस बी। order क्या है? ए प्लस बी। ये देखो ए और बी, मतलब ये जो रिएक्टेंट हैं इनकी जो पावर है ए और बी, उनका सम है, उनका सम है। तो what is order? Order it is the sum, sum करना है किसका, सम करना है सम किसका, ए और बी का। ए और बी क्या है? पावर है। तो it is the sum of powers of, powers किसकी हैं? रिएक्टेंट की नहीं, उनके कंसंट्रेशन की। तो क्या है? It is the sum of powers of concentration of reactant species. ये सम है, सम है किनका, पावर का, किसकी, कंसंट्रेशन ऑफ किसकी, reactant species, express in किसमें, रेट लॉ में, जो हम रेट लॉ में एक्सप्रेस कर रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ है। अब एक बात है याद रखना, नोट में order can't exceed 3, 3 से ज़्यादा order नहीं हो सकता, ये याद रखना। दिख रहा है तो गलत है, ठीक है, वो फिर धोखेबाजी है, डिसीव है। order कभी भी 3 से ज़्यादा नहीं हो सकता। It can be, एक बात और, पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, जीरो हो सकता है, और फ्रैक्शन भी हो सकता है। फ्रैक्शनल order भी होता है, जीरो order भी होता है, फर्स्ट order होता है, सेकंड order होता है। जीरो से स्टार्ट होगा, 2 तक जाएगा, 0 1 2, और फ्रैक्शन उनके बीच में जितने हैं वो सारा हो सकता है, 3 से ज़्यादा नहीं होगा। ये order होता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने देख ली। मैं आपको के की वैल्यू पूछता हूँ ज़रा, यहाँ के क्या है, ठीक है, आप मुझे के बताना।
के की यूनिट क्या होगी और कैसे निकालेंगे, ठीक है। उसके लिए सबसे पहले हम देखेंगे zero order, first order, second order लिखते कैसे हैं। तो types of reaction on the basis of order, types of reaction on the basis of order, order के बेसिस पे कितने तरह की हम पे रिएक्शन हो सकती है, ठीक है। तो देखो हम पे हो सकती है पहली zero order reaction. Zero order reaction, देखो नाम ही बता रहा है, order कितना होगा, जीरो होगा। order कितना होगा, जीरो होगा। जैसे देखो आप पे है, अब मैं आपको बता दूं रिएक्शन जो है, अगर मैं रिएक्शन बनाऊंगा तो रिएक्शन कभी भी नहीं बताती order। आपको ये लग रहा होगा कि जैसे सर लिख लें ए ए दे रहा है आपको, बी बी, इसमें रिएक्टेंट ये है तो order इसका ए हो जाएगा, ए ही तो होगा क्योंकि ए की पावर ए बनेगा, ये छोटा ए कहाँ जाएगा ऊपर, तो order इसका ए हो गया। नहीं, रिएक्शन से कभी पता नहीं चलता। order एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। order कैसी वैल्यू है, एक्सपेरिमेंटल, दिख के नहीं आती। आपको तो लग रहा है यहाँ ए मॉलिक्यूल कर रहे हैं, क्या पता ए से 100 कम कर रहे हूँ, 200 कम कर रहे हूँ, सारे थोड़ी करते हैं, ठीक है, सारे नहीं करते। 100 लिख रखा है तो सारे रिएक्ट कहाँ करते हैं। आपने अल्फा में भी देखा था ये डिग्री ऑफ डिसोसिएशन में लिखे जो हों सारे थोड़ी करते हैं। मैंने लिख लिया 2A plus B 3C दे रहा है, तो 2A है यहाँ, तो सारे के सारे थोड़ी कर रहे होंगे, क्या पता 1.5 कर रहे होंगे, 1.7 कर रहे होंगे, या बिल्कुल भी कोई नहीं कर रहा हो, ऐसे भी होता है। तो ज़ीरो order रिएक्शन का एक एग्जांपल देखो, अमोनिया लेना है 2NH3 platinum के फॉर्म में 1173 केल्विन, 1143 73 केल्विन में आपको देता है N2 plus 3H2। अब रिएक्शन तो सही है, रिएक्शन के हिसाब से order 2 आना चाहिए, 2 है ना आगे, पर आता नहीं है क्योंकि सारी एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ है, ऐसे नहीं निकलती, डेटा ड्रिवन है। Order is data driven, found experimentally, experimentally मिलता है, तो जो दिखता है वो होता नहीं है, ऐसा होगा नहीं, ठीक है। तो रेट कितना हो जाएगा के, ठीक है। रिएक्टेंट कौन है, NH3, कितनी पावर, 2, 2 नहीं लगा सकते, जीरो order है, तो पावर कितनी, जीरो। मैंने बोला ना इससे धोखा मत खाओ, ये एक्सपेरिमेंटली पता चला ये जीरो order है, ठीक है। ये अब देखो फर्स्ट order, First order. ऐसा भी हो सकता है कि 2-3 रिएक्टेंटों पर काम के एक ही हो, ठीक है, ऐसा भी होता है। जैसे ये देखो, एक NH4 NO2 ammonium nitrate आपको देता है N2 plus 2H2O। Balance देखो, NN 4 hydrogen, ठीक है। तो यहाँ पे रेट जो है कोई बड़ा आर लिखता है कोई छोटा आर लिखता है, पर चलेगा। K NH3 NO2 की पावर हो जाएगा 1, ये आपका रेट है, ठीक है, ठीक है भाई। अब देखो सेकंड order फ्रैक्शनल भी होता है इसमें, अब फ्रैक्शनल दिखता तो नहीं है, बहुत सी रिएक्शन है ऐसे। तीसरा आएगा second order reaction. Second order reaction, second order reaction देखिए जैसे ये होगी 2NO2 gives 2NO plus O2। ये सारी एक्सपेरिमेंटल है। रेट की वैल्यू क्या आएगी, K, reactant कौन है NO2, इसकी कितनी दिख रही है आगे स्टोइकियोमेट्री 2, तो 2 लिख दो। पर फिर वही धोखा यहाँ से मत खाना, दिया था मैं भी देख के बता रहा हूँ, यही चीज़ है, ठीक है। अब आप ये बताओ क्या K की वैल्यू हर समय सेम आएगी? नहीं। देखो इसकी कंसंट्रेशन की भी तो खुद वैल्यू होती है ना, मोल पर लीटर। अब जीरो order में ये 0 था तो कुछ लिखा ही नहीं जाएगा, मोल पर लीटर की पावर 0 कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। फर्स्ट order में ये 1 था तो मोल पर लीटर की पावर 1 आएगी। सेकेंड order में ये 2 है, मतलब मोल पर लीटर की पावर कितनी आएगी, 2 आएगी। तो K की वैल्यू बहुत बार चेंज आएगी, जीरो order के लिए अलग होगी, फर्स्ट order के लिए अलग होगी, सेकंड order के लिए अलग होगी, थर्ड order के लिए अलग होगी, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अभी हम निकाल के देखेंगे क्या क्या होगी, ठीक है। तो अब देखा जाता है कि K की वैल्यू क्या क्या आ सकती है, जीरो order के लिए, फर्स्ट order के लिए, सेकंड order के लिए क्या क्या आएगी, ये हमें देखना है। तो unit of rate constant, rate constant K की यूनिट देखनी है अलग अलग order के लिए। तो सबसे पहले देखते हैं जीरो order reaction के लिए, जीरो order reaction के लिए देखो सिंपल सी बात है, जीरो order reaction के लिए हमें देखनी है। हम क्यों ना एक काम करें कि लिख लें ज़रा एक बार। जीरो order होता है R is equal to K। अगर रिएक्टेंट A हो तो A की पावर कितना, 0।
और के की वैल्यू यहीं से निकालते हैं, के होगा रिएक्टेंट अपॉन ए की पावर 0, यही होगा। के की यूनिट are upon ए की पावर 0 से आएगी, किसी की पावर 0 1 होता है तो R K is equal to R by 1 आया। बच्चों आपको आर की यूनिट पता है, आर की यूनिट होती है कितनी, आर रेट है, रेट खुद क्या होता है, तो रेट मैं यहाँ लिख लेता हूँ ताकि आपको आसानी हो। रेट होता है कंसंट्रेशन अपॉन टाइम। कंसंट्रेशन की क्या होती है, मोल पर लीटर, और टाइम की होती है सेकंड, तो ये ऊपर जाएगा तो ये आएगा mole litre inverse second inverse. तो देखिए क्योंकि के आर के बराबर आया और आर की यूनिट है mole litre inverse second inverse, तो बच्चों थोड़ी देर के लिए हम क्या लिखते हैं, के जीरो order के लिए के ओ, नीचे ओ लगा दिया, तो के जीरो order के लिए कितना आया, mole litre inverse second inverse, ये आया। ठीक है, जीरो order के लिए इतना आया। अब ज़रा देखते हैं फर्स्ट order के लिए कितना आएगा। तो अब हम देखना चाहेंगे फर्स्ट order रिएक्शन, तो यहाँ के ए की पावर कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा, तभी तो पहला order आएगा। तो यहाँ ए की पावर कितना आएगा, 1 आएगा। तो अब निकाल के देखते हैं। ठीक है, ए की पावर 1 है, आर देखो वहाँ से कितना है, मोल पर लीटर पर सेकंड, और ए क्या है, ए खुद कंसंट्रेशन है, ए तो भाई कंसंट्रेशन है ना, ए रिएक्टेंट है कंसंट्रेशन, और ए की खुद की यूनिट क्या आएगी, मोल पर लीटर, और पावर कितना चल रहा है 1, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मोल से मोल कटेगा, लीटर से लीटर पर लीटर पर लीटर कट गए, मोल मोल कट गए, तो के की वैल्यू सेकंड इनवर्स आई, अगर कौन सा order हो, फर्स्ट order हो। तो हम यहाँ लिख लेते हैं के फर्स्ट कितना आ रहा है, तो के फर्स्ट की वैल्यू हम पे आ रही है सेकंड इनवर्स, ये क्लियर, शाबाश। अब ज़रा हम एक और करते हैं और यहाँ पे सेकंड order रिएक्शन लिख लेते हैं, सेकंड order रिएक्शन, तो यहाँ 2 आ जाएगा, इधर भी कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। अब इसे करना शुरू करते हैं, तो देखिए के कितना हुआ, K is equal to rate की आपको पता है वो रही मोल पर लीटर पर सेकंड, और ए की होगी, ए कंसंट्रेशन है तो इसकी होगी मोल पर लीटर, और इसकी पावर बच्चे 2 चल रहा है। तो ज़रा अगर हम इसे खोलें तो यह है mole per litre per second, then mole की पावर 2 और लीटर की पावर -1 इंटू 2 होगा -2। बेटा मोल से एक पावर कैंसिल और लीटर की एक माइनस पावर से एक माइनस पावर कैंसिल, तो होगा क्या, अगर ऐसे भी समझ में नहीं आया तो मैं आपको ये बता दूं कि होगा क्या, मोल पर लीटर पर सेकंड है, ठीक है, मोल की पावर 2, लीटर की पावर -2 है। तो होगा क्या, देखो मोल से एक पावर कैंसिल हुई, अब आप पे बच रहा है 1 बटे मोल, ठीक है, नीचे मोल बच रहा, लीटर की पावर ऊपर -1 है। अब आप खुद सोचो ये -2 ऊपर जाएगा तो +2 हो जाएगा, बेस सेम पावर ऐड, और सेकंड की पावर -1 है, और ये मोल भी ऊपर गया तो मोल की पावर नीचे 1 थी ऊपर -1 हो जाएगी, और 2 - 1 कितना होगा, 1 होगा। तो आपका आएगा मोल -1 लीटर सेकंड इनवर्स, और ये आपका K2 हो जाएगा, कितना, K of second order, ठीक है, कितना, मोल -1 लीटर सेकंड -1, ये आपका आ जाएगा। अब हम एक काम करते हैं, थर्ड order निकाल के देखते हैं, उससे ज़्यादा तो निकाल ही नहीं सकता, फ्रैक्शन का पता नहीं यार, फ्रैक्शन अलग अलग होता है ना, तो थर्ड order रिएक्शन लिखते हैं। तो यहाँ कंसंट्रेशन की कितनी पावर तक डिपेंड करेगा ये 3, तो K की वैल्यू थर्ड के लिए कितनी आएगी, रेट अपॉन A की पावर 3। रेट कितना होगा वो लिखा हुआ, मोल पर लीटर पर सेकंड अपॉन A कितना है, मोल पर लीटर है, और इसका क्यूब। तो देखिए मोल ऊपर है, देखिए नीचे से मोल की पावर 3 होगा और वो ऊपर जाएगा तो -3 कहलाएगा। लीटर की पावर -1 है ऊपर, नीचे लीटर की पावर -3 है, ऊपर जाके +3 कहलाएगा, और सेकंड की पावर -1 चल रहा है। अब मोल की पावर 1 -3 आएगा -2, तो मोल की पावर -2, लीटर -1 और 2, तो लीटर की पावर 2 और सेकंड की पावर -1। तो आप पे आएगा मोल कितना, mole -2 litre square second -1, ये के थर्ड आ गया, के थर्ड कितना आ गया, मोल -2 लीटर 2 और सेकंड -1। क्लियर। अब बेटा ये सारा ठीक है, अब आपको ये याद रखना है कि क्या आप इसे याद कर सकते हो या हमें निकालना आना चाहिए, या तो निकाल के देख लो, नहीं तो मैं आपको एक शॉर्ट फार्मूला बता देता हूँ, यही आएगा। तो देखो के की वैल्यू जनरली क्या होती है, मोल पर लीटर की पावर 1 - n, n होता है order, और टाइम की पावर n, ये होता है मोल पर लीटर की पावर 1 - n।
टाइम की पावर -1 ये होता है, ठीक है। फाइनली देख लो क्या है, मोल पर लीटर की पावर कितना 1 माइनस एन और टाइम की पावर -1। एन क्या बताता है, एन ऑर्डर बताता है, जैसे जीरो ऑर्डर फर्स्ट ऑर्डर, तो एन क्या बताता है, ऑर्डर बताता है। अब जरा यहाँ से निकाल के देखते हैं, अगर हमें के फर्स्ट चाहिए, चलो पहले के जीरो निकालते हैं, तो मतलब एन की वैल्यू 0 डालेंगे, तो देखो क्या आएगा, मोल लीटर -1 की पावर कितनी, 1 माइनस एन की जगह 0 और टाइम की पावर कितना -1, 1 माइनस 0 तो 1 ही होगा, तो कुछ ऐसा आएगा, मतलब मोल पर लीटर और टाइम की पावर -1, जो कि वो रहा। टाइम आपका वही होगा सेकंड, तो ये आ गया मोल पर लीटर पर सेकंड, ठीक है। हम लिख लेते हैं मोल पर लीटर पर सेकंड, ये आ गया। अब एक काम करते हैं, के जीरो ऑर्डर का आ गया, ऐसे ही हम के फर्स्ट ऑर्डर का भी निकालते हैं। तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए एन की वैल्यू 1 डालनी पड़ेगी, तो मोल पर लीटर 1 माइनस एन की वैल्यू 1 टाइम सेकंड और यहाँ इनवर्स 1 माइनस 1 0 होगा बेटा, किसी की पावर 0 1 ही होता है, तो सिर्फ सेकंड की पावर -1 बचा, तो K2 इतना आ गया। अब के फर्स्ट इतना आ गया, अब K2 निकालते हैं, तो एन की जगह 2 डालेंगे, तो मोल पर लीटर 1 माइनस 2 टाइम की पावर -1। तो देखिए बच्चे क्या आया, मोल पर लीटर 1 माइनस 2 आपका -1 हो जाएगा और टाइम होगा सेकंड, सेकंड की पावर -1। तो होगा क्या, देखो मोल की पावर -1, मोल की पावर -1, लीटर की पावर -1 इंटू -1 प्लस 1, लीटर की पावर +1, क्या लिखना, और सेकंड की पावर -1 जो कि आपका K2 है, ठीक है। तो आप कैसे भी कर सकते हैं, फार्मूले से कर लें, फार्मूला भी आसान है, टाइम की पावर -1 मतलब मोलैरिटी की पावर 1 माइनस एन और टाइम की पावर -1 रहेगी। के थर्ड निकाल के देखते हैं, तो के थर्ड क्या होगा, एन की जगह 3 डालना पड़ेगा, तो मोल पर लीटर 1 माइनस एन की जगह 3 और टाइम की पावर कितना -1, तो मोल पर लीटर 1 माइनस 3 बेटा आपका -2 हुआ और टाइम की पावर -1 आ गया। तो मोल की पावर -2, लीटर की पावर -1 -2 2 हो जाएगा, तो लीटर की पावर 2 और टाइम की पावर -1, टाइम आपका सेकंड होता है तो सेकंड की पावर -1 आ गया, जो कि ये चीज़ है। तो कैसे भी करें आप, आपका आ जाएगा, ठीक है, कैसे भी कर लेना आ ही जाएगा, ठीक है। चलिए तो थ्योरी इतनी रखते हैं, अब न्यूमेरिकल देख लेते हैं, अगर आपसे एक दो न्यूमेरिकल हो पाए तो बहुत बढ़िया बात है।
एक मिनट में इंक भर लूँ फिर कराता हूँ आपको। देखिए क्वेश्चन है कि a study of chemical kinetics, a study of chemical kinetics for A plus B gives us product at 25 degree Celsius gives the following data। 25 degree Celsius में हम A plus B gives us product की केमिकल काइनेटिक्स देख रहे हैं, केमिकल काइनेटिक्स, और हमें ये डेटा मिला। डेटा क्या है? A की कंसंट्रेशन, B की कंसंट्रेशन और d by dt of product। क्या मिला? देखिए आपको मिला A की कंसंट्रेशन 1.0 और B की कंसंट्रेशन अगर 0.15 है तो d by dt of product आपका आया 4.20 इंटू 10 की पावर -6। फिर कंसंट्रेशन अगर इसकी 2.0 है A की और B की 0.15 ही है तो आपका d by dt of product जो है 8.40 इंटू 10 की पावर -6 आ गया। और अगर आपका A का कंसंट्रेशन 1.0 है, B का 0.20 है और d by dt of product आपका 5.60 इंटू 10 की पावर -6 है, तो ये तीन आपके ऑब्जर्वेशन आई कि A और B इतना रखेंगे तो d by dt of product इतना आएगा। बच्चों d by dt of product अगर हम यहाँ से देखें तो वो रेट के ही बराबर होगा। कंसंट्रेशन चेंज अपॉन टाइम क्या होता है? रेट होता है। ठीक है, आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है?
पहला, find order with respect to A, दूसरा order with respect to B, तीसरा order, order मतलब टोटल, ये विद रिस्पेक्ट टू ए, ये विद रिस्पेक्ट टू बी, वो टोटल। चौथा रेट लॉ पूछ रहा है और पांचवा RATE CONSTANT की वैल्यू पूछ रहा है। तो ये आप पे क्वेश्चन है, देख लो क्वेश्चन क्या है। एक हमें रिएक्शन दे रखी है, डेटाज दे रखे और हमें क्या करना है, रेट लॉ बनाना है, order बताना है, ए और बी के रिस्पेक्ट में टोटल भी बताना है और RATE CONSTANT की वैल्यू भी निकालनी है। कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। ये सारा क्वेश्चन रेट लॉ का ही है। अगर आप रिएक्शन देखें तो रिएक्शन क्या है, A plus B gives us product. पर आप भूल के भी order दो मत मान लेना कि ए की पावर 1 है, बी की पावर 1 है। मैंने पहले ही बोला रिएक्शन धोखा देती है, order एक्सपेरिमेंटल वैल्यू होती है, डेटा से ही ऑब्टेंड होगी, तो यहीं से ऑब्टेंड होगी। ये आपका डेटा है, ये आपका डेटा है, यहीं से ऑब्टेंड होगी, यहाँ से नहीं होगी, ठीक है। तो अगर इसको देखें तो रेट लॉ हमारा प्रीलिमिनरी जो हमारा रेट लॉ है स्टार्टिंग का, फाइनल नहीं, वो क्या आता है, rate is equal to K reactant के कंसंट्रेशन की पावर। रिएक्टेंट दो हैं ए और बी, तो ए लिखा, बी लिखा और इनके कुछ पावर अपने मन से मान ली। तो ए की पावर ए मान लो, ज़्यादा खतरों के खिलाड़ी तो नहीं हो कि ए की पावर बी मानोगे, नहीं, ए की पावर ए मान लो, बी की पावर बी मान लो और इसे हम फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं। अब इसमें डेटाज धरते जाएंगे। पहला डेटा अगर हमने धरा, ठीक है, पहला डेटा अगर हमने धरा तो रेट हमारा कितना है, रेट को अगर आप कैपिटल आर मानते तो ये जो पहला डेटा है इसमें देखो रेट की वैल्यू कितनी है, ये d by d t of product जो है रेट ही होता है। पता है ना रेट क्या होगा, delta A by delta t minus का, delta B by delta t minus का और delta P by delta t plus का, रेट वही होगा। तो रेट की वैल्यू देखो कितनी है, ये रही कितनी, 4.20 इंटू 10 की पावर -6, के नहीं पता। इसके करस्पॉन्डिंग ए की वैल्यू 1 है और बी की 0.15 है, तो ए की वैल्यू 1 आई और बी की वैल्यू आई 0.15। पावर वही चल रही है ए और बी। इस इक्वेशन को हम अल्फ़ा मान लेते हैं। अब दूसरा डेटा देखो तो दूसरे डेटा में रेट की वैल्यू है 8.40 इंटू 10 की पावर -6, के ऐसी है, इसी के करस्पॉन्डिंग ए की वैल्यू 2 है, बी की वैल्यू 0.15 है, तो 2 की पावर ए और 0.15 की पावर बी, ये आपका आ जाएगा बीटा। और तीसरा आपका जो रेट है वो है 5.60 इंटू 10 की पावर -6 बराबर के। ए आपका 1 है, बी आपका 0.20 है, तो ए आपका 1 हुआ और बी आपका 0.20 हुआ, इसकी पावर बी माननी है, ये आपका गामा हो जाएगा, अल्फ़ा बीटा और गामा। अभी आप पे तीन चीज़ें आ गई बच्चे, बस इन्हीं तीन चीज़ों से हमें क्या करना है, ए और बी निकालने। तो पहले मैं क्या कर रहा हूँ, देखो अल्फ़ा को बीटा से डिवाइड कर रहा हूँ, अल्फ़ा डिवाइडेड बाय बीटा, पहली वाली को दूसरी वाली से डिवाइड करूँगा। तो इक्वेशन अल्फ़ा को इक्वेशन बीटा से डिवाइड करा तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो क्या आ गया, 4.20 इंटू 10 की पावर -6 अपॉन 8.40 इंटू 10 की power -6 is equal to K। देखो ऊपर कितना है, 1 की पावर ए और 0.15 की पावर बी है, नीचे कितना है के 2 की पावर ए और 0.15 की पावर बी है। बच्चों इनको काट लो, के से के काट लो, 10 की पावर -6 से 10 की पावर -6 काट लो और पॉइंट से पॉइंट काट लो। तो आप पे क्या बचा, देखिए यहाँ पे बचा 420 बाई 840, क्योंकि दोनों की पावर ए है, आप कॉमन ले लीजिए 1/2 की पावर ए बना लीजिए, ठीक है, 1/2 की पावर ए बना ली। देखो 422 टाइम्स जा 840 होगा तो ये हाफ आएगा। तो आप खुद ही कंपेयर करिए, यहाँ हाफ की पावर कितना है, कुछ नहीं है तो कितनी पावर होती है 1, और यहाँ हाफ की पावर कितनी है, ए है। तो बच्चे आपको ए की वैल्यू कितनी मिल गई, 1 मिल गई, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बोलूँ order with respect to A कितना था, order with respect to A कितना था, ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर कितना था, स्मॉल ए था, और स्मॉल ए की वैल्यू 1 आई, तो यहाँ पे आपकी वैल्यू कितनी आ गई, आंसर 1 आ गया, ठीक है, आंसर कितना आ गया, 1 आ गया। क्लियर है, पहले और दूसरे को डिवाइड करके। अब एक काम करते हैं, या तो दूसरा और तीसरे को डिवाइड कर लो या पहले और तीसरे को डिवाइड कर लो, वो आपकी मर्जी है। तो मैं अल्फ़ा बाई गामा कर रहा हूँ, आप बीटा बाई गामा भी कर सकते हैं, कुछ भी करें, आना तो है ही। कुछ ऐसा देखना कि जैसे यहाँ पे ये दो सेम थे तो कट गए, ऐसे यहाँ पे ये हैं, देखो पहला और तीसरा ले लेंगे तो 1 की पावर ए 1 की पावर ए कॉमन है, कट जाएगा। पर अगर आप क्या लें, दूसरा और तीसरा लें तो कटेगा कुछ नहीं, पर आप पे ए की वैल्यू है, आप ए की वैल्यू 1 डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कैसे भी निकालो। पहले आपने फर्स्ट सेकंड कर दिया, अब फर्स्ट थर्ड कर लो या सेकंड थर्ड कर लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो मैं बीटा बाई गामा कर रहा हूँ, बीटा बाई गामा आपकी मर्जी है। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो देखो मुझे दोनों वैल्यू डालनी पड़ेगी, तो समझदार लोग क्या करेंगे, डालनी ना पड़े वैल्यू, तो अल्फ़ा बाई गामा कर लेते हैं। तो अल्फ़ा में है 4.20 इंटू 10 की पावर -6 और गामा में है 5.60 इंटू 10 की पावर -6 बराबर के ऊपर भी के नीचे भी। यहाँ 1 की पावर ए और 0.15 की पावर कितना है, बी है, और थर्ड में 1 की पावर ए और 0.20 की पावर कितना है, बी है। कुछ कट रहा है बच्चे? माइनस से माइनस कट गया, के से के कट गया, 1 की पावर ए से 1 की पावर ए कट गया, पॉइंट से पॉइंट कट गया। आप पे बचा 420 बाई 560, 420 बाई 560। इधर बेटा बी पावर सेम है तो बी कॉमन ले लो, तो 0.15 अपॉन 0.20 की पावर कितना, बी। पॉइंट से पॉइंट काट दो तो कितना बचा, 15 बाई 20, 15 बाई 20 बचा आप लोगों का। देखिए बेटे 0 से 0 कट गया तो 0 भी गायब। अभी कहीं जाता है, देखो किसके टेबल में जाता है, 6 के, 6 7 जा 42, नहीं 7 6 जा 42, 7 8 जा 56, ये आ गया 6 बाई 8, 7 6 जा 42, 7 8 जा 56 और 2 3 जा 6, 2 4 जा 8। तो बेटा यहाँ तो 3/4 आ रहा है, 3/4 की पावर 8। तो बेटा यहाँ काटे 5 3 जा 15, 5 4 जा 20, तो ये भी आपका 3/4 की पावर कितना आ रहा है, बी आ रहा है। तो क्योंकि बेस सेम है तो पावर बराबर कर दो, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, 1 आ गई। बी की वैल्यू भी कितनी आ गई, 1 आ गई। तो order with respect to B भी कितना आया, 1 आया। और टोटल order कितना आया, A plus B. Total order क्या होगा बच्चे, ए प्लस बी होगा। ए भी 1 बी भी 1, तो टोटल order कितना है, 2 है, मतलब ये सेकंड order की रिएक्शन है। सर वो तो यहाँ से ही पता चल जाता है, ये पावर 1 है, ये पावर 1 है, तो 2 हो जाता, 2 हो जाता। ऐसा हमेशा नहीं होगा, आगे देखते रहना है ना। इसके बाद रेट लॉ लिख लेते हैं, तो ये हो गया। देखिए इसके बाद रेट लॉ क्या आएगा, रेट लॉ देख लो आप लोग कितना आएगा। तो आर के, अब क्या करना है, ए और बी की भाई 3 वैल्यूज़ हैं, कौन सी डालें, कोई सी भी नहीं। ए लिख लो, बी लिख लो और बस इनकी पावर डाल लो। तो इसकी पावर 1 है, इसकी पावर 1 है, कुछ मत डालना। और फिर क्योंकि तुम वैल्यू डालोगे तो रेट भी डालना पड़ेगा, वो के में निकालना। तो रेट लॉ चौथा ये रहा, ठीक है। अब क्या करना है, कोई सा भी डेटा डालो यहाँ पे या कोई से भी इक्वेशन में डाल लो और के की वैल्यू निकाल लो। तो मैं ले रहा हूँ फ्रॉम अल्फ़ा, अल्फ़ा से देखो क्या आया, अल्फ़ा से देखो क्या आया, 4.20 इंटू 10 की पावर -6 बराबर के 1 की पावर ए, ए तो हमारा 1 ठहरा तो 1 की पावर 1, और 0.15 है इसकी पावर बी, बी भी आपका कितना है, 1 है, तो के की वैल्यू क्या आएगी, 4.20 इंटू 10 की पावर -6। ये 1 भी नीचे गया, क्या लिखना, ये 0.5 15 भी नीचे गया बेटा, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया। तो आप पे बच रहा है 420 10 की पावर -6 बाई 15। ठीक है, ये 0 इसे दे दोगे तो ये 10 की पावर -5 बन जाएगा, और इसे काटोगे तो 3 5 जा 15 और 14 3 जा 42, तो 14 बाई 5 आ गया। तो 5 कितने बार काटेगा इसे, 5 2 जा 10, 5 8 जा 40, तो 2.8 इंटू 10 की पावर -5। और क्योंकि ये सेकंड order है तो यूनिट आपको लिखनी पड़ेगी भाई, सेकंड order है तो फटाफट देख लो कितनी होगी, ये होगा मोल पर लीटर की पावर -2। ये आप फार्मूला याद है, फार्मूला याद है ना क्या था, मोल पर लीटर की पावर कितना, 1 माइनस एन और सेकंड की पावर -1। तो एन की वैल्यू कितनी है सेकंड order के लिए, 2 है, तो 1 माइनस 2 कितना आएगा, -1 आएगा, क्योंकि यहाँ यूनिट के ही मार्क्स होंगे भाई। तो मोल की power -1, litre -1 -1 +1 और सेकंड की पावर -1। तो mole per mole litre per second, per mole litre per second, mole per litre second inverse, mole inverse litre second inverse आ गया। देख लो 5 2 जा 10, 5 8 जा 40, हाँ तो चारों चीज़ें आ गई। तो ऐसा करना है इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो अब हमारी नेक्स्ट वीडियो न्यूमेरिकल्स की होंगी, धीरे धीरे न्यूमेरिकल्स करते जाते हैं और ये भी ख़त्म करते जाते हैं, ठीक है, थ्योरी। Thank you.